वेल्कम बेग गाइस टो नदर वीडियो टेक विद फ्रेंड आज की इस वीडियो में बात करेंगे ड़ी सी 2 के चोना अपडेट आया है उसमें आप रेन इंटरॉप्शन का फीचर कैसे ला सकते हो तो मैं आपको इस वीडियो में बता दूंगा कि आप इस फीचर को कैसे इस गेम प्ले में ला सकते हो तो चलिए इस वीडियो को सुरू करते हो तो हाँ गाइस इस चैनल पर में इस इसी गेम की न्यूज के वीडियो इस लाते रहता हूँ जो टीप्स और ट्रिक्स है वो भी लाते रहता हूँ तो अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी जाके सब्सक्राइब कर दो इस वीडियो में आपको बताने वालों कि रेंट इंटरप्शन का फिचर कैसे लाए तो उसके लिए आपको थोड़ा सेटिंग करना है यानि कि मैं जो बताने वालों वह इसे ही आपको मैच सेट अप करना है तो सबसे पहले आपको क्वी अभी वेदर में ही रें आती है उसके बाद जो जो मैं स्टेडियम दिखा रहा हूं वही स्टेडियम आपको रखना है क्योंकि मैं दो बाइस में खेल चुका हूं और दोनों बाद मेरे को रेंट इंटरप्शन का फिचर मिल चुका है तो आपको वेलिंग स्टन वाला स्ट गेम प्ले आगे वाला जब तक रेंट इंटरप्शन नहीं आता वह फास्फ़रवड कर देता हूं तो आप देख सकते हो गाइस सबसे पहले मैं सामने वाली टीम को टार्गेट दे चुका हूं तो उसके बाद आपको जुमें बाकी का सब डिलेट कर दिया है जो बीच वाल टार पूलरिक्लावड है वह नहीं होने वाली तो आप देख सकते होगाइस की जो ग्लावड वेदर है वह पूरा वह नहीं वाला है तो इढ़ा लाइनींग हो रही है तो यह फिचर बहुत अच्छा है और आप कैसे इसको ला सकते हों मैं आपको दिखा दिया तो इससे दिखा दिया है आगे की वीडियो में वो भी आप जाके देख सकते हो या फिर इधर भी आप इस फिचर को देख सकते हो इस चैंजिस के बाद आपको 90 परसंटेज चांट से कि यह रेन इंटरॉप्शन वाला फिचर मिल जागा मैं आपको बता रहा हूं कि इसके चांजिस और दोनों बार मेर को रेन इंटरॉप्शन का फिचर मिल चुका है तो आपको भी मिल जाएगा तो इसी सेटप पे आप मेंच खेलते रहे हैं अगर यह वीडियो आपको पसंद आया होगा इस तो इस वीडियो को लाइक और सेर कर दीजिए और अगर इस चैनल पर आप नए वीडियो मेंने टोपिक के साथ तब तब तक के लिए गुड़ बाई